प्यूपल्स जेमोक्रिटिक पार्टी की अध्यक्ष महभूबा मुफ्ती ने शुक्रुवार को बिजेपी पस सन्विधान पर बुल्डोजर चलाने का आरोप लगाया। साथ ही उन्होंने कहा कि भगवापाटी के निताओं के बीच मुसल्मानों के घर और रोजी रोटी चीनने की होड लगी है। और संप्रताइक तनाओं उत्पन हो गया था। इसके बाद शेहर में कर्फ्यू लगा दिया गया। वही मद्यप्रदेश में सतारूर बीजेपी सरकार ने कहा कि हिंसा के दोरान सारवजनिक और नीची संपत्ती को हुए नुकसां की भरपाई दंगियों से की जाएगी। मुफ्ती ने सिल्सलेवा टूइट में कहा बिजेपी जिस प्रतिशोद इसे भारत की समवेधान पर बुल्डोजर चला रही है वे अब अल्प संख्यकों के घरों तक पहुँच गया है। बिजेपी नेता मुसल्मानों से सब कुछ छीनने में एक दूसरे को पीछे छोड़ रही है। चाहे वे उनका घर हो या रोजी रोटी हो या सम्मान। जम्मू कश्मीर की पूर्वे मुखमंत्री ने कहा कि बहु संख्यक समुदाय की चुपी बेहत चिंता जनक है। उन्होंने कहा कश्मीरी मुसल्मान होने के नाते हम पर कई बार आरोप लगाया चाता है कि हम तब चुप रहें जब कश्मीरी पंडितों को भागने के लिए म हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें